इस दुनिया में लोगों को बहुत से सौक होते हैं। किसी को महंगी गारियां रखने का सौक होता है, तो किसी को महंगी घरी पहनने का सौक होता है। लेकिन जो अमीर होते हैं उनकी सौक तो पूरे हो जाते हैं पर जो गरीब होते हैं विक्यवल डेखकर ही अपने अरमान को पूरा करते हैं लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको दुनिया के 10 सबसे महंगे जूते के बारे में दिखाने जा रहे हैं जो सायद एक आम इनसान के लिए खरीद पाना एक सपना हो सकता है वैसे जूते कितने भी महंगे हो उसे पेरो में ही पहना जाता है अपने जिन्दगी में आज तक आपने सायद 1000, 2000 या 50,000 रुपिय के जूते खरीदे होंगे लेकिन दुनिया में इतने महंगे जूते भी उपलगद है कि इतने रुपिय से आप एक कंपनी भी खरीद सकते हैं तो बने रहिए हम आपको दिखाने जा रहे हैं दुनिया के 10 सबसे महंगे जूते गोलडाइके डंस दुनिया के 10 सबसे महंगे जूते की लिष्ट में इस एक जोड़ी जूते की कीमत सबसे कम है फिर भी यह आम इनसान के लिए खरीद पाना एक सपने के सातार होने जैसा है इस एक जोड़ी जुते की कीमत 5600 डॉलर यानि भारती रुपे में 3,90,000 रुपे के बराबर होती है सुरुवात में ये जुते इतने महंगे नहीं थे केनेथ कर्टनी नाम की एक अर्टिस्ट ने इन जुतों को गोल्ड प्लेटेड में डिजाइन क्या था और तब से ये जुते इतने महंगे हो गए साल 2012 में ये जुते लौँच होए थे कनाडा के फेमस सिंगर ड्रैक को एर जुटन 10 और एर जुटन 12 जुटन कमपनी के साथ जुरने पर उन्हें गिफ्ट के तोर पर दिये थे जो कि ड्रैक ने एक इस्टेडियम में अपनी एक फैन को गिफ्ट कर दिये थे बाद में उस आदमी ने इन जुतों को 18,700 डॉलर यानि भारती रुपे में 13,000 रुपे में ऑन्लाइन बेजा था हलाकि सुरुआत में ये जुते इतने महेंगे नहीं थे ये जुते आज से लगबग 20 साल पहले बनाए गए थे इन जुतों को बनाने में इटालियन लेदर का इस्तेमाल क्या गया है इन जुतों की कीमत 18,800 डॉलर यानि भारती रुपे में 20,000 रुपे के बराबर होती है हलाकि ये जुते अपने जमाने में इतने महेंगे नहीं थे और इसका मेटरियल भी काफी सस्ता है अगर आपने हॉलिबुट मुवी बैक टू दा फ्यूचर पार्ट टू देखे हैं तो इन जुतों को भी जरूर देखे होंगे कमपनी ने इस तरह के कुल 500 जुते बनाई थे इस एक जोड़ी जुते की कीमत 34,500 डॉलर यानी भारती रुपे में 24,000 रुपे के बराबर होती है हलाकि कमपनी ने इन पैसों को एक चेरिटी में दिया था इन जुतों की खास्यत है कि इन जुतों की सोल में लाइट लगाई गई है और एक रिचार्जेबल बैटरी भी है जो एक बार चार्ज करने के बाद 3000 घंटों तक चलती है नमर फाइड नाइके डायमंड एरफोर्स वान ये जुते बिग बोई नाम की एक सिंगर ने अपने लिए बनवाई थे इन जुतों को खास तरह से मोडिफाई करके बनाया गया है जुते में कमपनी की लोगो को 11 केरट डायमंड से डिजाइन क्या गया है इसलिए ये जुते इतने खास और महंगे है इस एक जुते की किमत 46,800 डॉलर यानि भारती रुपे में 32,50,000 रुपे के बराबर होती है नमबर फूर्स एर जुर्डन ट्वेल केनेडियन सिंगर ड्रेक ने एर जुते की ही तरह इन जुतों को भी 100 के दोरान इस्टेडियम में बैठी एक लड़की को गिफ्ट दे दिया था और बाद में इस लड़की ने भी इन जुतों को ओनलाइन सेल किया और 93,500 डॉलर यानि भारती रुपे में 25,000 रुपे में बेची थी अमेरिका के बास्केट बॉल स्टार माइकल जुतों को 1997 में एक फाइनल मेच के दोरान पहने थे इस मेच में माइकल जुर्डन को फुलू हो गया था इसके बावजुद इसने अपनी टीम के लिए 38 पॉइंट लिए और टीम को जिताया था इस गेम के बाद उनके जुते 97,800 डॉलर यानि भारती रुपे में 68,000 रुपे में निलावी में बेचे गए थे नमबर टी, नाइके एर EG2 अमेरिकन सिंगर कानली वेस्ट ने नाइके कमपने के साथ मिलकर ये जुते डिजाइन किये थे रेड कलर में बने ये जुते दिखने में काफी आकरसक लगते हैं इन जुतों की किमत 16,000,000 डॉलर यानि भारती रुपे में 111 करोर रुपे के बराबर होती है इस जुते को जदा दूबई और फेशन जोलर ने साथ मिलकर बनाया है इस जुते की किमत 17,000,000 डॉलर यानि भारती रुपे में 123 करोर रुपे से भी ज्यादा होती है इस जुते में बेस किमती 15 करट का हीरा लगा है इसके अलावा जुते के कतार में 236 छोटे डायमन लगे हैं सोने से बने इस बेस किमती जुते को डिजाइन करने और बनाने में 9 महिने का समय लगा है इस जुते को 26 सेप्टेमबर 2018 को 7 स्टार होटल बुर्ज अल अरब में लॉंच किया गया था आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जदद दुबई डायमन वाले जुते बनाने के लिए ही जाना जाता है और पेशन डायमन सू के अलावा कुछ ऐसे जुते और सिलिपर्स बनाए हैं जो अपनी कीमत के लिए ही जाने जाते हैं अब जला आप ही सोचिए कि एतने महंगे जूते को इंसान पहनेगा या तीजोरी में रखेगा तो दोस्तो ये थे दुनिया के 10 सबसे महंगे जूते इन में से कौन से जूते के डिजाइन आपको पसना आया कमेंट करके हमीं जरूर बताईए और वीडियो अगर पसना है तो वीडियो को लाइक केजे शेर केजे और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब केजे और बेल आकन को भी दवाईए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेसन आपको सबसे पहले मिले मिलते एक नई वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार